Hi friends, welcome to my channel. आज मैं लाई हूँ Broccoli Ki Sabji की रेसिपी। ये रेसिपी काफ़ी हेल्दी है, इसे कई तरीक़ों से बनाए जाते हैं, पर मैं आपको आज सिंपल तरीके से बनाना बताऊंगी। तो यहाँ देखिए मैंने क्या किया है, मैंने लिया है एक ब्रोकली, एक टमाटर, एक प्याज और दो आलू लिए हैं, दो मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा और यहाँ देखिए छः से सात कली लहसुन लिए हैं। अब क्या करना है कि ब्रोकली को अच्छे से कट कर लेना है। आप ब्रोकली को डंठल को कभी मत फेंकिएगा, क्योंकि यही बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट पार्ट है, इसे भी ज़रूर आप यूज़ कीजिएगा। तो मैंने यहाँ सारे ब्रोकली काट लिए हैं और इधर देखिए मैंने पहले से ही कढ़ाई में पानी चढ़ा दिए थे, क्योंकि मैं आज इसे स्टीम करके बनाऊंगी। ऐसे तो इसे फ्राई करके भी बनाया जा सकते हैं, पर मैं इसे आज स्टीम करके ही बनाऊंगी। तो यहाँ देखिए कढ़ाई में पानी चढ़ाया और उसके बाद देखिए एक जालीदार थाली या कुछ भी आपके पास जैसे चलनी रहता है, कुछ भी रहता है, तो आप क्या करें ना, इसके अंदर रख दें और ऊपर से ब्रोकली डाल के, और इसे ज़्यादा नहीं, सात से आठ मिनट आपको लगेंगे स्टीम करने में। तो यहाँ देखिए मैंने करीब आठ मिनट के बाद इसे चेक किया, तो यहाँ देखिए अच्छे से ब्रोकली स्टीम हो गया है। मैं इसे आपको पास से दिखा देती हूँ। और देखिए आपको जब इस तरीके से हल्के से देखिए तोड़िएगा ना, तो देखिए बहुत आसानी से टूट जाएंगे। तो चलिए अब चलते नेक्स्ट प्रोसेस में। तो यहाँ देखिए वापस से मैंने लिया एक कढ़ाई और इसमें डाला है मैंने करीब दो चम्मच के, के करीब सरसों का तेल। उसके बाद मैंने डाला है जीरा, हींग और जो मैंने प्याज लिया था ना, वही प्याज को मैंने स्लाइस करके काट लिया है। और इसे क्या करना है, थोड़ा सा भुनना है। और यहाँ देखिए हल्की सी गुलाबी में जब प्याज हमारे हो जाते हैं तो इसमें मैं डाल देती हूँ आलू, ताकि आलू और प्याज दोनों जो है एक साथ अच्छे से मतलब फ्राई हो जाएं। अगर आप कोई भी सूखी सब्जी बना रहे हैं ना, तो इस तरीके से अगर करते हैं स्टार्टिंग में तो जल्दी से बन जाएंगे, लेकिन अगर कोई भी ऐसा पानी वाली सब्जी बना रहे हैं तो स्टार्टिंग में ऐसा ना करें। मतलब जब प्याज जब बन प्याज जब मतलब अच्छे से फ्राई हो जाए तो ही सब्जी ऐड करें। उसके बाद देखिए मैंने जो ब्रोकली के जो डंठल के थे ना, मैंने उसे डाला और उसके बाद थोड़ी सी जब पक गई ना, तो मैंने डाला है एक चम्मच अदरक लहसुन मिर्च का पेस्ट और उसके बाद उसे कच्चा पनते का निकलने तक मैंने उसे पकाया। और उसके बाद मैंने डाला टमाटर और उसके बाद टमाटर डालते ही थोड़ी सी नमक डाल देना है, थोड़ी सी नहीं मतलब टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देना है। और इसे क्या करना है, टमाटर के सॉफ्ट होने तक इसे ढक के पकाना है। और उसके बाद देखिए दो मिनट के बाद मैंने इसका ढक्कन हटाया। उसके बाद मैंने डाला है आधी छोटी चम्मच से कम हल्दी और आधी चम्मच मैंने डाला है धनिया का पाउडर और आधी छोटी चम्मच से भी कम मैंने डाला है गोल मिर्च का पाउडर।
अब क्या करें, इन सब चीज़ों को मिक्स करें और फिर वापस से मैंने डाला है थोड़ी सी हल्की सी मतलब काश्मीरी लाल मिर्च और थोड़ी सी गरम मसाले। तो इनके क्या करना है, हल्की सी मसाला जब चिपक रहे थे ना तो मैंने दो चम्मच के करीब डाला है पानी और इसे क्या करना है, अच्छे से इसकी मतलब इसे भुनना है। तो देखिए इस तरीके से भुनिएगा और गैस का जो फ्लेम है मीडियम टू हाई रखिएगा, लो फ्लेम पे मत भुनिएगा।
तो यहाँ देखिए इसमें इसे ढक देना है और ढक के दो से तीन मिनट के लिए इसे पकाना है। करीब ये प्रोसेस एक से दो बार करिएगा। तो यहाँ देखिए सब्ज़ी में से तेल बाहर आ गई है, अच्छे से हमारी सब्ज़ी भून चुके हैं। अगर आप चाहते हैं कि आप कुछ और अलग से मसाले ऐड करना तो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं और साथ में इसमें दही भी ऐड की जा सकती है, पर मैंने नहीं डाला है। तो यहाँ देखिए जब अच्छे से हमारे आलू और आलू के डंठल भुन जाते हैं तो मैंने इसमें ऐड कर दिया है ब्रोकली, क्योंकि ब्रोकली हमारे जो है पहले से सॉफ्ट हैं। तो इसे हल्के हाथों से ही भुनिएगा, वरना ब्रोकली के हमारे टूट जाएँगे। तो यहाँ देखिए जैसे हमारे ब्रोकली भी अच्छे से भून गए हैं तो क्या करना है, थोड़े से इसमें पानी डाल देना है। मैं इसे थोड़ी सी ग्रेवी वाली सब्ज़ी बना रही तो मैंने क्या किया है कि थोड़ी सी ज़्यादा पानी ऐड किया है। लेकिन अगर आप सूखी सब्ज़ी बना रहे हैं तो ज़्यादा पानी ऐड ना करें, क्योंकि हमारे ब्रोकली पके हुए हैं, आलू और डंठल को भी हमने जो ढक करके पकाया है वो भी काफ़ी सॉफ्ट हो चुके थे। तो यहाँ देखिए हमारी सब्ज़ी अच्छे से बन चुकी है। तो मैंने क्या किया, थोड़ी सी बारीक कटी हुई हल सॉरी धनिया के पत्ते डाल दिए हैं और उसके बाद इसमें डाल दिया है थोड़ी सी कसूरी मेथी और अब इन सब चीज़ों को मिक्स कर देना है और मैं इस वक्त गैस बंद कर दी हूँ। तो आप इस सब्ज़ी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत अच्छी लगती है और ठंड में ही बहुत अच्छी लगती है खाने में। तो कैसे लगी रेसिपी मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।